गाजर के रसगुल्ले को बनाने के लिए मैंने लिया है ढाई सौ ग्राम गाजर। इसको पीलर की मदद से ऊपर से उसका जो हिस्सा है ना उसको खुरच लेंगे, छील लेंगे और फिर हम उसको छोटे छोटे टुकड़ों में काट देंगे। गाजर तो ऐसे ही बहुत ज़्यादा हेल्दी होता है तो गाजर की जो मिठाई है ना, जो रसगुल्ले बनेंगे वो बहुत ज़्यादा हेल्दी बनेंगे। और इसको इस तरह से छोटे छोटे टुकड़ों में हम काट लेंगे, क्योंकि इसका जो है ना एकदम फाइन पेस्ट इसका बनकर तैयार करना है। बग़ैर ही किसी पानी या दूध के मदद से इसको हम पीसेंगे। बस इसको ऐसे ही मिक्सर में इतना इस तरह से हम पीस लेंगे और फिर इसको हम एक पैन में हम एक कप पानी डालेंगे। उसके बाद हम और उसी कप से फिर हम एक कप चीनी डाल देंगे। इसका हमको चाशनी बनाना है, बस एक तार की चाशनी बनेगी ये, बहुत ज़्यादा गाढ़ी नहीं और बहुत ज़्यादा पतली चाशनी नहीं बनाना है। बस एक तार की चाशनी बनाएँगे हम। और इसमें मैंने दो छोटी इलायची को इस तरह से हाथ से ही हल्का सा तोड़ कर बस डाल दिया है, बस फ्लेवर के लिए। इससे बहुत अच्छा इसका फ्लेवर आएगा। बहुत ज़्यादा कुछ सामान से ये मैंने नहीं बनाया है, बस इस तरह से एक तार की चाशनी बनाएँगे हम और इसको थोड़ा सा गाढ़ा होने तक के लिए और हम पका लेंगे। चाशनी जो है ना, ये जो है हमारी चीनी की चाशनी है, ये बिल्कुल बनकर तैयार हो गई है। अब हम इसको साइड कर देंगे। अब इसको हम क्या करते हैं कि अब एक और अलग से कढ़ाई लेंगे और उसमें एक चम्मच घी डालेंगे, शुद्ध घी है ये, इसको हम डालेंगे। और उसके बाद जो हमने जो गाजर का पेस्ट तैयार किया है ना, बस हम इसको डाल देंगे। बगैर अभी कुछ मिक्स किए ही हम इसको डालेंगे और थोड़ी देर के लिए हल्के मीडियम आंच पर इसको हम थोड़ा सा भून लेंगे। तरह से एक मिनट भूनने के बाद इसको हम बिल्कुल मीडियम आंच पर इसको हम एक मिनट के लिए भून लेंगे कि ऊपर का जो इसका पानी जो है ना बिल्कुल ये सूख जाएगा, इतना इसको भून लेना है। सारा पानी इसका जो है, जो गाजर का पानी है ना, वो सुखा लेंगे इसको। और फिर हम ना डालेंगे जो कप मैंने यूज़ किया था ना, उसी कप से एक कप सूजी है ये, बारीक वाली सूजी है, फाइन पाउडर जो होती है ना बारीक वाली सूजी, वो है, मैं उसको मैंने डाल दिया है। और इसको भी हम मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे थोड़ी देर के लिए। और फिर जो इस कप से मैंने यूज़ किया था उसी कप से हम दो कप दूध इसमें डाल देंगे। सारा मैंने एक ही कप से मेजरमेंट रखा है, सब कुछ मैंने एक ही कप से डाला हुआ है। और फिर इसको हम अच्छे से सुखा लेंगे। मीडियम आंच पर ही इसको हमको धीरे धीरे करके सुखा लेना है। इसका अच्छा सा एक डो तैयार हो जाए। धीरे धीरे करके ये देखिए हमारा जो है ना डो तैयार हो गया है। एक आटा जैसे गूंदते हैं ना उस तरह का ये तैयार हो गया है। अब इसको हम ठंडा होने के लिए रख देंगे। जब तक गाजर का मिक्स ठंडा होता है तब तक हम क्या करेंगे, एक बाउल में दो से तीन बड़े चम्मच कोकोनट पाउडर ले लेंगे और उसी चम्मच से दो तीन चम्मच मिल्क पाउडर ले लेंगे। पाउडर वाला दूध आता है ना, वो ले लेंगे हम। और उसके बाद थोड़ा थोड़ा सा दूध, बॉइल्ड दूध है ये, उसको डालकर इसका एक डो तैयार करेंगे। बिल्कुल गाढ़ा सा पेस्ट तैयार करना है कि इसका हम बॉल बना सकें, बस उतना गाढ़ा हमको बनाना है।
इस तरह से इसका गाढ़ा सा एक पेस्ट तैयार कर लेंगे कि ये बस गोलियाँ बन सके, इतना गाढ़ा ये जो हमारा कोकोनट और मिल्क पाउडर है ना, इतना तैयार करना है। इसको थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे तो ये और गाढ़ा हो जाएगा। फिर हम इसकी छोटी छोटी गोलियाँ बनाकर पहले तैयार कर लेंगे। हाथ में हल्का सा घी लगाकर इस तरह से छोटी छोटी गोलियाँ इसकी हम बना लेंगे। उसके बाद हम जो गाजर का जो डो बनाया है हमने ना, उसको उसको अच्छे से मिक्स करके हाथ की मदद से इस तरह से चिकना कर लेंगे। बिल्कुल चिकना हो जाता है इस तरह से हाथ से ना मलने के बाद बिल्कुल चिकना हो जाता है। और इसके बाद हम इसको छोटी छोटी लोइयाँ निकाल लेंगे। इस तरह से गोल कर लेंगे इसको सबसे पहले कि ये बहुत अच्छे से हो जाती हैं क्योंकि ये चिकनी हो जाती हैं। और हाथ से इसको हम हथेली पे फैला लेंगे और उसके बाद अंदर में इस ये जो कोकोनट का बॉल कोकोनट का जो बॉल हमने तैयार किया ना, बस इसकी स्टफिंग हम अंदर कर देंगे और चारों तरफ़ से हल्के हल्के हाथ से इसको हम गोल आकार बनाकर तैयार कर देंगे, बिल्कुल रसगुल्ले की तरह। आप जैसे भी बनाओ, रसगुल्ले की तरह गोल बनाओ, पेड़े की तरह, पेड़े की तरह चिपटा आकार भी बनाओ, वो अच्छे से बन जाती हैं इस तरह से। हल्के हल्के हाथ से हम इसका सारा इस तरह का बॉल तैयार कर लेंगे रसगुल्ले की तरह। तो हम जो हमारा डो है ना, चलिए हम सारे अब बना कर रख देते हैं और इसको हम तुरंत ही फ्राई करेंगे। इसको बहुत देर के लिए रखना नहीं है, बस बनाकर ही इसको हम तुरंत फ्राई कर लेंगे इस तरह से। और फिर हम एक पैन में ना ऑयल जो है अच्छे से गर्म करेंगे। उसके बाद हम जो मीडियम फ्लेम पर उसका फ्लेम कर देंगे। उसके बाद जितने भी बॉल हमने बनाए हैं ना, सबको हम उलट पलट करके पका लेंगे, हल्का सा सुनहला कलर। अब हम सारे रसगुल्लों को ना चाशनी में डाल देंगे। तो लीजिए हमारा जो गाजर का रसगुल्ला है ना बिल्कुल तैयार हो गया है। आप भी एक बार ज़रूर बनाएँ और कमेंट में कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आपको ये गाजर के रसगुल्ले की रेसिपी कैसी लगी।